तो इसमें एक छोटा सा फॉर्मूला हम बताने वाले हैं जिसमें बार बार आपको प्रैक्टिस करने की जरूरत है, एक बार में नहीं आएगा। ये डेटा भी बड़ा छोटा सा है और यहाँ पे हेडर मैंने कॉपी कर लिया है, ठीक है। ये हेडर है आपका, इसको different sheet पे भी लेके जा सकते हैं। मैं दोनों दिखाऊंगा कैसे different sheet पे होगा, कैसे same sheet पे होगा, ठीक है। तो चलो यहाँ पे दिया हुआ है नेम ऑफ एम्प्लॉय। हम यहाँ पे क्या लगाने वाले हैं, हम यहाँ पे लगाने वाले हैं Vlookup. क्या लगाएंगे? Vlookup, ठीक है। तो Vlookup लगाते हैं तो ये देखो Vlookup माने वर्टिकल लुकअप। क्या होता है? Vertical lookup. तो ये Vlookup लगा दिया। अब कह रहा है लुकअप वैल्यू, किसको आप खोजना चाहते हैं, ठीक है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे किसको आप खोजना चाहते हैं, तो हम कर्सर को यहाँ रख करके तब फॉर्मूला लगाएंगे। ये Vlookup लगा दिया। हम खोजना चाहते हैं यहाँ पर जिसका नाम लिखा हो उसी को खोजना चाहते हैं, ठीक है। कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद क्या करना है, दिया हुआ है ये टेबल एरे, यहाँ लिखा हुआ है टेबल एरे, ये दिख रहा है। टेबल एरे का मतलब ये पूरा एरे, लेकिन हमको ये पूरा नहीं सेलेक्ट करना क्योंकि ऊपर वाला तो हमने ले ही रखा है पहले से, इतना सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। F4 दबाएंगे, ये कौन सा सेल एड्रेस बन जाएगा। F4 दबाया तो ये किस तरह का सेल एड्रेस बन गया। सेल एड्रेस बताए थे ना, मिक्स्ड नहीं है, ये एब्सोल्यूट है, दोनों फिक्स हो गया, रो और कॉलम दोनों फिक्स हो गया, तो एब्सोल्यूट हो गया, ठीक है। तो ये एब्सोल्यूट हो गया, कॉमा देंगे। अब कह रहा है कॉलम इंडेक्स नंबर, हमको खोजना क्या है। जैसे सपोज करो A9 का जो A9 है इसमें, यहाँ देखो A9 लिखा है ना, तो A9 जो भी है यहाँ पे जिसका भी नाम हम लिखें उसका हमें क्या पता चल जाए, उसका हमें टोटल पता चल जाए। तो टोटल का कॉलम नंबर काउंट करना पड़ेगा। काउंट करते हैं, ये 1, ये 2, ये 3, ये 4 और ये 5। तो हमको यहाँ 5 रखना है, 5 रख दिया, कॉमा देंगे और एग्जैक्ट मैच के लिए 0 लिखते हैं, ठीक है, और एंटर प्रेस करेंगे। तो देखो यहाँ पे not applicable, NA का मतलब not applicable. तो यहाँ पर हमको कुछ लेके आना पड़ेगा। तो हम एक काम करते हैं, यहाँ पे ड्रॉप डाउन बना लेते हैं। तो ड्रॉप डाउन बनाने के लिए कहाँ चलेंगे, डाटा वैलिडेशन टैब पे चलेंगे। ये डाटा पे आ गए और यहाँ पर डाटा वैलिडेशन पे चलेंगे। ये डाटा वैलिडेशन दिख रहा है, आ गए। और यहाँ पर जाकर के क्या करना है, इसको बना देना है लिस्ट। क्या बनाना है, लिस्ट। और यहाँ से इन सब नामों को मैं क्या करूंगा, सेलेक्ट कर लूंगा। सेलेक्ट कर लिया, सेलेक्ट करके क्या करना है, यहाँ से ओके कर देना है। तो यहाँ पे देखो ये ड्रॉप डाउन आ गया है, ये दिख रहा है, सारे नाम आ गए हैं। अब मान लो कि तुमको रवि का टोटल देखना है, तो यहाँ पे रवि के टोटल के लिए रवि पे क्लिक करोगे तो रवि का टोटल देखो 2800 रुपए आ रहा है ना, देखो आ रहा है कि नहीं, 2800 है ना, ठीक है। अब इसी चीज को यहाँ पर, अब चूंकि ये तो नेम ऑफ प्रोडक्ट है, यहाँ पर ना लेकर आकर के हमको यहाँ पे चाहिए, तो क्या करेंगे, फिर वही फॉर्मूला यहाँ पे लगा देंगे, Vlookup हो गया। फिर यहाँ पर क्या करना है, रवि को सेलेक्ट करना है, कॉमा देना है और यहाँ से पूरा टेबल एरे सेलेक्ट करना है, हेडर छोड़ के, क्योंकि हेडर हमने ऑलरेडी कॉपी किया ही हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करना है, F4 दबा के इसको फ्रीज करना है। तो ये फ्रीज हो गया F4 दबा के, कॉमा देंगे। F4 दबाने से दोनों के पहले डॉलर लग जाता है। देखो दो है, A2 है और E6 है, तो दोनों के पहले, सबके पहले डॉलर लग गया है F4 दबाने से, ठीक है।
अब क्या करना है, अब यहाँ पे कॉलम इंडेक्स नंबर देना है। तो काउंट किया था हमने 1 2 3 4 5, तो यहाँ 5 रखेंगे और 5 रख के कॉमा देंगे और 0 देंगे एग्जैक्ट मैच के लिए और एंटर करेंगे तो वही चीज यहाँ पे आ जाएगी। लेकिन समस्या ये है कि हम कब तक काउंट करेंगे ये कॉलम, कभी कॉलम को काउंट करना पड़े, कभी रो को काउंट करना पड़े, तो ये ठीक नहीं है। तो क्या कर सकते हैं, तो यहाँ पर हम एक तरीका यूज करेंगे। देखिए क्या यूज करेंगे, यहाँ पर हम यूज करते हैं is equal to Vlookup। ध्यान दीजिएगा, ये Vlookup use किया, ये हो गया Vlookup। अब क्या करना है, अब यहाँ से इसको सेलेक्ट करना है, ये सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पर F4 दबा के फ्रीज कर दीजिए, इसको फ्रीज कर दिया। फ्रीज करने के बाद कॉमा दीजिए, कॉमा देने के बाद क्या करना है, यहाँ पर ये पूरा टेबल एरे सेलेक्ट करना है, F4 दबा के इसको भी फ्रीज करना है, कॉमा लगाना है और कॉमा लगा के यहाँ लगाना है कॉलम्स का फॉर्मूला। किसका फॉर्मूला, कॉलम्स। तो ये कॉलम्स हो गया। कॉलम्स लगा करके क्या करना है, ये ऊपर की दो हेडिंग्स आपको सेलेक्ट करनी है। सेलेक्ट करके पहले हिस्से को करना है फ्रीज। ये जो पहला हिस्सा है इसको F4 दबा के फ्रीज कर दीजिए, फ्रीज हो गया, ठीक है। अब क्या करना है, इसको बंद करना है, कॉमा लगाना है, जीरो देना है एग्जैक्ट मैच के लिए और एंटर करना है। तो यहाँ पे देखिए कीबोर्ड आ गया है, आ गया है कि नहीं, अपने आप आ गया। अब यहाँ से इसको ड्रैग करवाइएगा तो सबका अपने आप आता चला जाएगा। देखिए ये पूरा आ गया। अब यहाँ से अगर मैं नेम चेंज करता हूँ, ध्यान दीजिएगा, यहाँ से मैं नेम चेंज करता हूँ, रवि की जगह क्या करता हूँ, सचिन कर देता हूँ। तो यहाँ सचिन का पूरा डिटेल आ गया, आया कि नहीं आया, ठीक है। और सचिन की जगह कुछ और कर देता हूँ, लाइक अंशिका कर देता हूँ, तो यहाँ अंशिका का पूरा डिटेल आ रहा है, आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अब यही चीज different sheet पे करनी हो तो कैसे होगी, ये भी देख लेते हैं। तो ये हेडर में सिर्फ कॉपी कर लेता हूँ, ये हेडर कॉपी किया और different sheet पे चलते हैं, यहाँ पे ये करके देखेंगे, ठीक है। तो ये आ गए और यहाँ पे कंट्रोल भी किया, यहाँ पे आ जाएगा, अल्ट HY करेंगे तो ये रिसाइज हो जाएगा, रिसाइज हो गया। अब कर्सर को यहीं पे रख लीजिए, यहाँ पे नहीं बल्कि यहाँ पे रख लेते हैं और यहाँ पे एक ड्रॉप डाउन बना लेते हैं। ड्रॉप डाउन तो बनाना आसान है, अभी मैंने बताया। डेटा टैब पे जाइए और यहाँ से क्या करना है, डेटा वैलिडेशन पे जाना है और यहाँ से क्या करना है, इसको बनाना है लिस्ट, लिस्ट बना लिया और यहाँ पे आ जाएंगे। अब ये है तो यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ से इन नेम्स को सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट कर लिया, ओके कर दीजिए, तो यहाँ पर ये ड्रॉप डाउन आ जाएगा। अब यहाँ पे रखिए, यहाँ पे लगाइए Vlookup, जैसे पहले लगाया था Vlookup लगाया, यहाँ पे इसको सेलेक्ट किया, F4 दबा के प्रेस किया, कॉमा दिया, फिर यहाँ पर इस पूरे डेटा को सेलेक्ट करना है, हेडर नहीं सेलेक्ट करना, हेडर तो ऑलरेडी हमने ले रखा है, ठीक है। सेलेक्ट कर लिया, F4 दबा के फ्रीज करना है इसको भी और कॉमा लगाना है। अब देखिए ये चीज सब यहाँ पे LUMNS, तो ये हो गया कॉलम, कॉलम का नहीं कॉलम्स का लगाना है, ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो ये आ गए कॉलम्स के फॉर्मूले पर और क्या करना है, ये ऊपर के ये दो एम्प्लॉइज के नेम हमको सेलेक्ट करके और पहले हिस्से को क्या रखना है, फ्रीज रखना है, ठीक है। तो F4 दबा के फ्रीज कर देते हैं, ये पहला हिस्सा फ्रीज हो गया यानी लॉक हो गया। कॉमा देंगे, जीरो देंगे, अब बंद करेंगे, एंटर करेंगे, तो यहाँ पे NA आ गया है, NA यानी not applicable. अब यहाँ से हम जब सेलेक्ट करेंगे ना, जैसे मान लीजिए सचिन सेलेक्ट किया तो यहाँ सचिन की डिटेल आ गई, देखिए आ गई कि नहीं, सब आ गया।
आ गया सारा चीज, कहीं कोई दिक्कत? अब देखिए यहाँ से अगर चेंज करते हैं तो यहाँ पर भी चेंज हो जाएगा, देखिए चेंज हो रहा है। अब ये देखिए ये जो है ना इसे पाउंड कहते हैं, क्या कहते हैं? पाउंड। हैश जो आ रहा है ना इसको पाउंड बोलते हैं एक्चुअली एक्सेल की भाषा में। एक बार चेक करते हैं चार्जर ये 10,000 का है क्या, यहाँ चेक करते हैं एक बार। ये देखिए 10,000 दिखा रहा है कि नहीं, देख लीजिए एक बार, है ना। समझ में आई बात? कहीं कोई दिक्कत हो तो बताइए। समझ में आ गया ना? अब इसको करके देखना है, करिए आराम से बैठ के, ठीक है।